जैसा कि आप सबको पता है कि हमने हमारे प्रीवियस लेक्चर के अंदर class 8 math chapter number 1 rational number का इंट्रोडक्शन कंप्लीट किया था। आज हम exercise 1.1 को स्टार्ट करेंगे और कंटिन्यूसली सारे क्वेश्चन करते रहेंगे। तो अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। तो इस क्वेश्चन के अंदर में क्या करना है, यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टी, मतलब जो भी प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी उनको लगा के ये क्वेश्चन हमें सोल्व करना है। तो हम किस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, रीअरेंज करेंगे। हम माइनस थ्री अपॉन में फाइव इंटू वन अपॉन में सिक्स सिक्स को रीअरेंज करेंगे। थ्री अपॉन में फाइव इंटू वन अपॉन में सिक्स को प्लस फाइव अपॉन में टू के साथ मैंने क्या किया, रीअरेंज कर दिया। तो अब इस फॉर्म को आप देखो तो आपको यही ध्यान आ जाना चाहिए कि कौन सी प्रॉपर्टी है, क्योंकि यहाँ पे ये कौन सी फॉर्म में है, A into B minus B into C. तो ये हमारी कौन सी फॉर्म में, हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी की फॉर्म में है ना। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी लिख सकते हैं, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। हम यहाँ लिख सकते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो अब हम इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। यहाँ से हम थ्री थ्री कैंसिल कर सकते हैं एंड थ्री से हम सिक्स को भी कैंसिल कर सकते हैं। टू पे माइनस टू अपॉन में वन इंटू वन अपॉन में फाइव माइनस वन अपॉन में फाइव इंटू वन अपॉन में टू प्लस फाइव अपॉन में टू। हम वन अपॉन में फाइव को कॉमन निकाल लेंगे, हमारे पास क्या बचेगा, माइनस टू अपॉन में वन माइनस वन अपॉन में two as it is and plus five upon में टू। ये हमारी कौन सी प्रॉपर्टी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ये हमारी कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो अब हम क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं। तो यहाँ हमने एलसीएम लिया टू, टू को वन से डिवाइड किया टू आया, फिर टू को टू से मल्टीप्लाई किया four and minus one plus five upon में two, one by five into minus minus plus minus का फाइव अपॉन में टू प्लस में फाइव अपॉन में टू। अब बच्चे इसको देख के सोचेंगे कि हम इन दोनों को कैंसिल कर देते फिर हमारा ये आंसर बच जाएगा, लेकिन नहीं, हमें हमारे बोडमास रूल के हिसाब से सबसे पहले मल्टीप्लाई सोल्व करना होता है। तो हम अब क्या करेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई को सोल्व करेंगे। तो माइनस फाइव से फाइव कैंसिल कर देते हैं, तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस वन अपॉन में टू प्लस में फाइव अपॉन में टू। एलसीएम सेम आ जाएगा टू माइनस वन अपॉन में five is equal to four upon में टू, कैंसिल किया टू, हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो इस पार्ट के अंदर हमारी दो प्रॉपर्टी यूज होती है, कम्यूटेटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट की तरफ।
फ्रेंड्स, हमने हमारे प्रीवियस जो पार्ट था उसके अंदर दो प्रॉपर्टी को यूज़ करके सोल्व किया था। अब हम देखते हैं कि हमारा इस पार्ट के अंदर कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ होती है। तो हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व करेंगे। ब्रैकेट ब्रैकेट सोल्व करने के बाद आया माइनस थ्री अपॉन में सेवन। क्यों आया? क्योंकि इसके आगे कोई माइनस का साइन नहीं है, इसलिए हमने माइनस का साइन चेंज नहीं किया। अब हम इन दोनों को क्या कर देंगे, रीअरेंज कर देंगे। प्लस में वन अपॉन में फोर्टीन इंटू टू अपॉन में फाइव माइनस वन अपॉन में सिक्स इंटू थ्री अपॉन में टू। अब आप सोच रहे हो कि हमने इसे रीअरेंज क्यों किया। आप आगे चल के देखोगे ये रीअरेंज करना हमारे लिए कितना फ़ायदा आया इससे हमें। तो अभी हमने ये रीअरेंज किया तो टू अपॉन में फाइव, टू अपॉन में फाइव यहाँ पे है, इसको हम एक ही फॉर्म में लिख सकते हैं एंड इसको हम बी मान सकते हैं प्लस में सी अप इंटू ए। अब ये आपको इसको देख के ध्यान रखना चाहिए कि कौन सी प्रॉपर्टी है जो हमने हमारे फर्स्ट पार्ट के अंदर भी देखा था। ये हमारी कौन सी है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है। ये हमारी है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब हम इसके अंदर से ए कॉमन ले लेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, बी प्लस सी। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। इससे तो आपको समझ में आ गया कि इसके बाद हमें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़ करनी है। तो अब हम सबसे पहले इसे फॉर्म में लिखते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी की। तो हम यहाँ से टू बाई फाइव कॉमन आ जाएगा, इंटू में ब्रैकेट माइनस थ्री अपॉन में सेवन प्लस का वन अपॉन में फोर्टीन, थ्री से सिक्स को मैंने कैंसिल कर दिया तो कितना आया हमारे यहाँ पे माइनस वन अपॉन में फोर। फोर क्यों आया, क्योंकि टू से टू हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो टू अपॉन में फाइव हमारा ब्रैकेट सोल्व करेंगे तो सेवन को और फोर्टीन का एलसीएम आ जाएगा फोर्टीन। हम फोर्टीन को सेवन से डिवाइड करेंगे टू, टू के और थ्री की मल्टीप्लाई की तो सिक्स प्लस में वन माइनस वन अपॉन में फोर, टू अपॉन में फाइव इंटू माइनस फाइव अपॉन में फोर्टीन माइनस वन अपॉन में फोर, माइनस फाइव से माइनस फाइव कैंसिल, टू से फोर्टीन कैंसिल, सेवन पे जाएगा। तो हमारे पास कितना बचा, माइनस वन अपॉन में सेवन एंड माइनस वन अपॉन में फोर। इसका एलसीएम कितना आएगा, ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट को सेवन से डिवाइड किया तो कितना आया हमारे पास फोर, फोर के और वन की मल्टीप्लाई की तो माइनस फोर। ऐसे फोर को ट्वेंटी, ट्वेंटी एट को फोर से डिवाइड किया सेवन, सेवन के वन की मल्टीप्लाई की तो seven is equal to minus eleven upon में ट्वेंटी एट। ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो जैसा कि हमने हमारे प्रीवियस वीडियो के अंदर दो प्रॉपर्टी यूज़ की थी, तो यहाँ पे भी हमने कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ की है, दो प्रॉपर्टी, एक कम्यूटेटिव और दूसरी डिस्ट्रीब्यूटिव।
प्रॉपर्टी। तो इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन खत्म होता है। अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में। हमने हमारा फर्स्ट पार्ट क्लियर कर लिया है, अब हम चलेंगे हमारे क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। फर्स्ट क्वेश्चन तो हम क्लियर कर चुके हैं, तो इस क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमें करना क्या है, write the additive inverse of each of the following. मतलब जितने भी हमें ये क्वेश्चन पार्ट दे रखे हैं इन सबका हमें क्या निकालना है, एडिटिव इनवर्स निकालना है। अब जैसे आप सबने मेरी इंट्रोडक्शन वीडियो देखी होगी उसमें आपको पता होगा कि एडिटिव इनवर्स होता क्या है। तो एडिटिव इनवर्स हमें ऐसा था कि ऐसा कोई भी हमें rational number दे रखो, सपोज करो हमें rational number दे रखा ए, इसमें हम ऐसा क्या प्लस करें कि हमें जीरो मिल जाए, क्या प्लस करें कि हमें क्या मिल जाए, जीरो मिल जाए, या फिर क्या ऐड करें कि हमें जीरो मिल जाए। अब ए का हम अगर इसके अंदर नेगेटिव ऐड करेंगे तो हमें जीरो मिल जाएगा, क्योंकि ये तो कैंसिल हो जाएगा, फिर हमें क्या मिलेगा, जीरो ही मिलेगा, प्लस माइनस जीरो। अब हम कोई एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, वैसे से क्या जाए, माइनस फाइव अपॉन में एट का हमें क्या निकालना है, कुछ इसमें ऐसा कुछ ऐड कर दो कि हमें क्या मिल जाए, जीरो मिल जाए। तो प्लस का फाइव अपॉन में एट हम ऐड कर सकते हैं, फिर ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, हमें क्या मिलेगा, जीरो ही मिलेगा। तो हमें हमारा एडिटिव इनवर्स निकालना है, जितने भी नंबर हमें दे रखे हैं इन सबका क्या निकालना हमें, एडिटिव इनवर्स। तो इसमें आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, कोई भी पॉजिटिव नंबर दे रखा उसको नेगेटिव में कन्वर्ट कर दो, नेगेटिव दे रखा पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दो, हमारे अपने आप ही क्या हो जाएगा, जीरो के इक्वल वो आ जाएगा। तो टू अपॉन में एट, इसका क्या बताना है, एडिटिव इनवर्स बताना है। जैसे माइनस फाइव अपॉन में एट का एडिटिव इनवर्स क्या था, फाइव अपॉन में एट, ऐसे हमें टू अपॉन में एट का नेगेटिव इनवर्स बताना है। सिंपल माइनस टू अपॉन में एट, ये क्या हो जाएगा, इसका एडिटिव इनवर्स हो जाएगा। क्यों, क्योंकि फिर अगर हम ये प्लस होगा तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और इज इक्वल टू जीरो के इक्वल आ जाएगा, आ जाएगा जीरो के इक्वल। इसलिए क्या हुआ हमारा टू अपॉन में एट का एडिटिव इनवर्स हुआ। ऐसे ही आया हमारा माइनस फाइव अपॉन में नाइन, इसका एडिटिव इनवर्स बताओ, इसका हम इसको पॉजिटिव कन्वर्ट कर देते हैं, फाइव अपॉन में नाइन, ये क्या होगा हमारा माइनस फाइव अपॉन में नाइन का एडिटिव इनवर्स होगा। अब माइनस सिक्स अपॉन में माइनस फाइव, अब आप सबको इसके अंदर तो बहुत सारे क्वेश्चन दिमाग में आ रहे होंगे, कोई बच्चा सोच रहा होगा माइनस सिक्स अपॉन में फाइव कर दो, नीचे वाली संख्या कन्वर्ट कर देते हैं, ऊपर वाले को रहने देते हैं। कोई कह रहा होगा दोनों को ही कन्वर्ट कर देते हैं, कोई हमसे कह रहा होगा कि हम हर बार ऊपर वाले का कन्वर्ट करते हैं, आपकी बार भी ऊपर वाले का कर देते हैं, हम कर देते हैं सिक्स अपॉन में माइनस फाइव। अब हम चेक करते हैं कि इन तीनों में से कौन सा आंसर क्या है, करेक्ट है। अब आप एक और से ध्यान से सोचो तो माइनस से माइनस तो हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो ये किसकी फॉर्म में हो गया हमारा, सिक्स अपॉन में फाइव की हमारी फॉर्म में हो गया।
तो जो ये सिक्स अपॉन में फाइव है, हमें इसका एडिटिव इनवर्स बताना है, ना कि माइनस सिक्स अपॉन में माइनस फाइव का। तो सिक्स अपॉन में फाइव का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस सिक्स अपॉन में फाइव। तो इसमें से हमारा ये आंसर ठीक था, ना कि ये हमारा ठीक था, ना ही ये हमारा ठीक था। हमारा आंसर कौन सा ठीक था, ये वाला। लेकिन अब आप सोच रहे होगे आपने तो सिर्फ एक के आगे साइन लगाई, जो ये साइन है ना इसको हम वैसे बीच में लगाते हैं, लेकिन एक और से अगर हम इसको ऊपर भी लगा दें तो हमारा गलत नहीं होता है, ठीक है। तो अब आप चाहे इसको किसी भी फॉर्म में लिख सकते हो, माइनस सिक्स अपॉन में फाइव ऐसे भी लिख सकते हो या फिर इस फॉर्म में भी लिख सकते हो। तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या हुआ, माइनस सिक्स अपॉन में फाइव। अब हमें बताना है टू अपॉन में माइनस नाइन का एडिटिव इनवर्स। अभी मैंने आपको बताया नीचे हो या ऊपर हो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो माना जाता है हमारा बीच में। तो ये किस फॉर्म में दे रखा है आपको, टू अपॉन में नाइन, माइनस का साइन आपको यहाँ दे रखा है, उसको चाहे आप ऊपर लगा दो या नीचे लगा दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप इसको अब किसमें कन्वर्ट कर दोगे, टू अपॉन में नाइन में। तो ये क्या है, इसका एडिटिव इनवर्स है। ऐसे ही ये वाला, इसका भी एडिटिव इनवर्स हो गया नाइनटीन अपॉन में सिक्स। सेम ये ऊपर वाले की तरह है, हम साइन को ऊपर कन्वर्ट कर देंगे और नाइनटीन अपॉन में सिक्स एडिटिव इनवर्स निकाल देंगे। तो इस क्वेश्चन में आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना था, नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना था और पॉजिटिव को नेगेटिव में कन्वर्ट करना था। इसी के साथ हमारे ये क्वेश्चन है ये कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स, हमने हमारे पिछले वीडियो के अंदर दो क्वेश्चन सोल्व कर लिए हैं, अब हम हमारे थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन में हमने क्या पूछ रखा है, verify that minus x minus into minus x is equal to x four. मतलब हमें x की वैल्यू दे रखी है, उनको इस फॉर्मूले के हिसाब से हमें पुट करके बतानी है क्या x की वैल्यू ठीक है या फिर गलत है। तो सबसे पहले हमें दे रखा है फर्स्ट पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट में हमें x की वैल्यू इलेवन अपॉन फिफ्टीन दे रखी है, तो हम फॉर्मूले में पुट करते हैं। ये हमारे क्या दे रखा है, हमारा फॉर्मूला दे रखा है। तो इसके अंदर हम पुट करेंगे तो minus and minus eleven upon में fifteen is equal to minus से माइनस कैंसिल हो जाएगा, या फिर ये करो कि ब्रैकेट को जब सोल्व करोगे तो बाहर माइनस आए ना या अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, कुछ भी समझ लो, बट आपका उत्तर कितना आएगा, माइ इलेवन अपॉन में फिफ्टीन, ना माइनस ना कुछ। और हमें x की वैल्यू इलेवन अपॉन में फिफ्टीन ही दे रखी थी, तो मतलब ये बिल्कुल ठीक है कि x की वैल्यू इलेवन अपॉन में फिफ्टीन ही आएगी। बट अब हम देखते हैं सेकंड पार्ट की तरफ, क्या ये भी वेरीफाई हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। तो इसमें हमें क्या करना है, वही formula use, minus minus x is equal to x, minus minus और एक और माइनस जो खुद क्वेश्चन में है तो उसका भी माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन अब इस माइनस को तुम बाहर लेके जाओगे तो कन्वर्ट हो गया है प्लस के अंदर, बट जो माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन है वो तो हमारा रहेगा ही, और प्लस माइनस फिर माइनस तो हमारा इज इक्वल में क्या आएगा माइनस थर्टीन अपॉन में सेवनटीन, और यही हमें एक्स की वैल्यू दे रखी थी। मतलब दोनों क्वेश्चन वेरीफाई हो चुके हैं, एक्स की वैल्यू जो हमें दी गई है वो एकदम राइट है। इसी के साथ हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है वो कंप्लीट होता है। अब हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट पार्ट की तरफ। फ्रेंड्स, हमने हमारे तीन क्वेश्चन खत्म कर लिए हैं। अब हम हमारे फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे। तो इस क्वेश्चन के अंदर क्या, क्या करना है, find the multiplicative inverse of the following. ये क्वेश्चन तो सेकंड क्वेश्चन की तरह ही आ गया, उसके अंदर हमें एडिटिव इनवर्स निकालना था, इसके अंदर हमें मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है जो नंबर हमें दे रखे हैं। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मैंने आपको बताया था क्या होता है कि किसी भी rational number के अंदर मैं ऐसा क्या मल्टीप्लाई कर दूं कि वो वन के इक्वल हो जाए, तो मैं उसका रेसिप्रोकल कर सकती हूँ वन अपॉन में ए, इसके कारण वन के इक्वल हो जाएगा ना। तो ऐसे तो आप समझ गए कि हर वीडियो में हमें, मतलब हर पार्ट के अंदर हमें रेसिप्रोकल करना है, कोई भी नंबर आ जाए। तो अब हम फर्स्ट पार्ट को देखते हैं। तो माइनस थर्टीन, इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, माइनस थर्टीन का रेसिप्रोकल होगा वन अपॉन में माइनस थर्टीन। हम ये माइनस का साइन हम ऊपर भी लिख सकते हैं, माइनस वन अपॉन में थर्टीन, मतलब कि इन दोनों के अंदर से हम कोई भी नंबर लिख सकते हैं, हमारा उत्तर गलत नहीं होगा। तो और ये किसके इक्वल आएगा, वन के इक्वल आएगा। तो ये क्या है, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। माइनस थर्टीन अपॉन में नाइनटीन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो जाएगा नाइनटीन अपॉन में थर्टीन माइनस का, या फिर माइनस को आप माइनस नाइनटीन अपॉन में थर्टीन भी कर सकते हो। इन दोनों में से आप कोई भी कर सकते हो, गलत नहीं होगा। इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा हमारा फाइव, वन अपॉन में फाइव का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा फाइव अपॉन में वन, तो ये क्या हो जाता है फाइव ही हो जाता है ना एक और से। तो थर्ड पार्ट का रेसिप्रोकल आएगा ये। हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ ये वन के इक्वल लाना है। जैसे एडिटिव इनवर्स के अंदर हमें जीरो के इक्वल लाना था ना, इसके अंदर हमें वैसे ही वन के इक्वल लाना है, इसलिए हम क्या कर देते हैं रेसिप्रोकल कर देते हैं। अब इस पार्ट के अंदर आप सोचोगे इसका रेसिप्रोकल कर दूं, इसका रेसिप्रोकल कर दूं, फिर मल्टीप्लाई कर दूं, यस आपका वो उत्तर भी ठीक ही आएगा। या फिर इसको आप एक तरीके से और कर सकते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, बट माइनस का साइन चेंज हो जाएगा मल्टीप्लाई करते समय, जब दो साइन हो जैसे माइनस माइनस के हो जाते हैं प्लस हो जाते हैं, तो यहाँ क्या आ जाएगा फिफ्टीन किसका आ जाएगा प्लस का। आप ऐड नहीं कर रहे हो, क्या कर रहे हो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे हो, इसलिए प्लस का फिफ्टीन आएगा। एंड एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, और इसका जो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है वो क्या होगा फिफ्टी सिक्स अपॉन में फिफ्टीन। अब आते हैं हमारे फिफ्थ पार्ट की तरफ। इसमें भी आप सबसे पहले क्या करो, इसको फ्रैक्शन के अंदर लिखो, सेवन वन जा सेवन, सेवन में टू प्लस किए तो क्या हो जाएगा, सॉरी सबसे पहले आप इसके अंदर क्या करोगे, इनकी मल्टीप्लाई करोगे अपॉन में वन, इसको हमने अपॉन में वन कर लिया तो यहाँ आ जाएगा टू, क्या माइनस माइनस है तो किसका आ जाएगा प्लस का हो जाएगा अपॉन में सेवन, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हुआ सेवन अपॉन में टू।
माइनस वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है? माइनस वन ही होता है। इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वन ही होता है। जैसे वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वन होता है, ऐसे ही माइनस वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स माइनस वन होता है। क्यों होता है? क्योंकि जब माइनस वन है, जब आप इसका अपो मतलब कि रेसिप्रोकल करोगे तो वन अपॉन में माइनस वन हो जाएगा। आप इस माइनस के साइन को ऊपर भी लगा सकते हो, माइनस वन अपॉन में वन भी कर सकते हो। नीचे वन की कोई वैल्यू नहीं होती तो क्या हो जाता है, माइनस वन ही हो जाता है। तो आया ना आपका वही, ऐसे ही वन का आपको मिलेगा। तो इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर फोर भी कंप्लीट होता है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, हमने फोर्थ पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं, अब हम फिफ्थ पार्ट की तरफ चलेंगे। तो फिफ्थ पार्ट के अंदर क्या है, name the property under multiplication used in each of the following. उस प्रॉपर्टी का नाम बताओ जो हमें ने यूज़ की है इसको सोल्व करने में। तो फर्स्ट क्वेश्चन में है माइनस फोर अपॉन में five into one is equal to one into minus four upon में five is equal to minus four upon में फाइव। अभी आप क्या करो, इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, सिर्फ इतने को देखो, इसके अंदर कौन सी प्रॉपर्टी यूज हो रही है। हमने फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखा था कौन सी प्रॉपर्टी यूज हो रही है इसके अंदर, ध्यान से देखो। A into B is equal to B into A, ये कौन सी प्रॉपर्टी थी? कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ये हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब हमने इसको इस हिसाब से देखा तो हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी आई, लेकिन अब आप थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ के इस हिसाब से देखो तो आप देखो इसके अंदर एक प्रॉपर्टी और यूज हो रही है, कौन सी? One into minus four upon में five is equal to minus four upon में फाइव। हमने पढ़ा था जब भी हम किसी दो rational number को ऐड, सब्ट्रैक्ट या माइनस करते हैं और अगर हमें rational number ही मिले तो वो कौन सी प्रॉपर्टी होती है हमारी? क्लोश्यूर प्रॉपर्टी। तो इसके साथ साथ यहाँ सेकंड प्रॉपर्टी कौन सी है? क्लोश्यूर प्रॉपर्टी। अब हम चलते हैं हमारे सेकंड पार्ट में। इसमें भी हमारी कौन सी प्रॉपर्टी यूज हो रही है ये तो आप साफ साफ देख के बता ही सकते हैं। A into B is equal to B into A, तो ये कौन सी प्रॉपर्टी हो गई हमारी? कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी हो चुकी है। तो यहाँ पे हमारी कौन सी प्रॉपर्टी हो रही है? कम्यूटेटिव, सॉरी इस कौन सी प्रॉपर्टी है हमारी? Commutative property. फोर्थ पार्ट के अंदर हमें यहाँ कैंसिल करने के बाद वन मिल रहा है, तो रेसिप्रोकल ही है एक और से ये, तो क्या मिला हमें यहाँ पे? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी।
मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या आइडेंटिटी। तो इसी के साथ हमारे क्वेश्चन 5 कंप्लीट होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। And thanks for watching my video.